तो बच्चों आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से डिटर्मिनेंट के कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करने जा रहे हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यह RS Aggarwal की बुक है, इसमें हम लोग डिटर्मिनेंट निकाले हुए हैं। और इस डिटर्मिनेंट का जो सबसे पहला एक्सरसाइज है आपका, हालांकि मेरे बुक में एक्सरसाइज टू ए लिखा गया है, हो सकता है कि आपके बुक में एक्सरसाइज का नाम कुछ और हो, तो आप मिला लीजिए। ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपका, जो कि मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। तो इसमें से क्या है कि इस एक्सरसाइज में हमने पिछले वीडियो के माध्यम से आप लोगों को टू, फोर, सिक्स, एट, टेन और ट्वेल्व ये सारे क्वेश्चन का आंसर हमने बताया, ठीक इसके पहले वाले वीडियो यानी तीसरे वीडियो में, तीसरे लेक्चर में। और अब हम लोग चौथे लेक्चर के माध्यम से इसके आगे के प्रॉब्लम को देखने जा रहे हैं। जैसा कि मैं बता दूं कि इसमें टेन नंबर का जो क्वेश्चन है ये NCERT का क्वेश्चन है। आप NCERT बुक में आप देख सकते हैं कि यह टेन नंबर का क्वेश्चन है। इसके बाद हमारा यह क्वेश्चन थर्टीन से हम लोग शुरू करते हैं और थर्टीन के बाद के कुछ प्रॉब्लम को हम लोग बनाते चले जाएंगे। तो जैसा कि सबसे पहला नंबर हम उठाते हैं यह थर्टीन नंबर का प्रॉब्लम जो कि आपका है, जो कि आपका दिया गया है, यह थर्टीन नंबर में डिटर्मिनेंट वन, वन और यह वन, उसके बाद ए बी और सी, और उसके बाद बी सी, सी ए और यह ए बी जो कि तीसरे रो का एलिमेंट है, और इसको प्रूव करना है ए माइनस बी और यह बी माइनस सी और यह सी माइनस ए, यह प्रूव करके दिखाना है। तो अभी तक तो आप लोगों को जितने भी इसके प्रॉपर्टीज हैं, डिटर्मिनेंट के जितने भी प्रॉपर्टी हैं, सारे प्रॉपर्टी को हमने अभी बता दिया है पिछले वीडियो के माध्यम से। अगर आप लेक्चर जो हैं वन, टू और थ्री नहीं देखे हैं तो इस तीनों लेक्चर को आप देख लीजिए, तब यह लेक्चर फोर नंबर आप देखें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो यहाँ पर हम लोग इसमें ऑपरेशंस लगाते हैं यानी प्रॉपर्टी लगाते हैं किसके लिए, डिटर्मिनेंट के लिए। जैसा कि हम देख रहे हैं कि यहाँ a माइनस बी है, b माइनस सी है, c माइनस ए है। तो a माइनस बी करने के लिए अगर हम a माइनस बी यानी कि इस कॉलम में दूसरे कॉलम को माइनस कर दें, फिर उसके बाद c माइनस ए चाहिए हमको, तो दूसरे तीसरे कॉलम में तीसरे कॉलम में पहले कॉलम को माइनस कर दें, तो हमको ये सारे फैक्टर्स मिलने शुरू हो जाते हैं। तो चलिए बारी बारी से हम लोग अप्लाई करते हैं यहाँ पर। तो इसमें सबसे पहला हम लोग अप्लाई करते हैं कि C two tends to C two minus C one, applying तो इससे हमको क्या मिलता है, वन माइनस वन, ये सी टू में सी वन को माइनस करना है, यानी कि जो भी परिवर्तन होगा सी टू में होगा, ध्यान दीजिएगा। तो यह सी वन जो पहला कॉलम का एलिमेंट है अनचेंज रह जाएगा, दूसरा कॉलम का एलिमेंट हमारा चेंज होगा। तो चलिए तीसरे को हम लोग लिख देते हैं, है ना, लिख दिए। अब दूसरा जो बीच में आने वाला है तो इसको कैसे लिखना है, इसमें इसको माइनस करके, यानी वन माइनस वन करते हैं तो जीरो होता है, बी माइनस ए करते हैं तो बी माइनस ए करते हैं हम, और यहाँ पर हो जाता है आपका C A minus B C हो जाता है, इस तरह से। अब इसको ज़रा सा सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। ये आपका वन हो गया, ये जीरो हो गया, फिर ये वन, अब फिर उसके बाद यह ए, अब फिर बी माइनस ए, उसके बाद यह सी लिख दीजिए। अब इसमें बी सी लिखते हैं और यहाँ पर अगर हम सी कॉमन ले लें तो सी कॉमन लेने से ए माइनस बी बच जाता है, ए माइनस बी बच जाता है और यहाँ ए बी हो जाता है। इसके बाद यदि हम <clears throat> ऐसा अप्लाई कर दें कि अप्लाइंग लिखेंगे, अप्लाइंग सी थ्री में, है ना, सी थ्री में हमने माइनस कर दिया सी वन को, तो देखिए क्या होता है। सी थ्री यानी कि चेंज हो रहा है आपका, थर्ड कॉलम चेंज हो रहा है, तो इसको हम पहले कॉलम में तो किसी तरह का परिवर्तन नहीं करते हैं, दूसरे कॉलम में भी किसी तरह का परिवर्तन नहीं करते हैं, तो उसको हूबहू हम लोग लिख देंगे। अब तीसरे कॉलम लिखने में जान ध्यान रखना है कि हमें C three minus C one करना है, यानी वन माइनस वन तो जीरो होता है। सी माइनस ए लिख सकते हैं इसको, और इसको जो हम लिखेंगे A B minus B C लिखेंगे, और इसमें बी कॉमन जब आ जाएगा तो ए माइनस सी आपका बच जाता है, है ना। तो यहाँ पर b into A minus C हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसा कि आप यह साइड में देख सकते हैं कि इस तरह से लिखेंगे, इसमें बी कॉमन आता है ए माइनस सी, तो b into A minus C. अब इसमें क्या है रूल कि डिटर्मिनेंट कहता है कि आप कोई भी रो या कोई कॉलम से एक एलिमेंट को कॉमन ले सकते हैं। जैसे अगर यहाँ से हम ए माइनस बी निकालें, किससे भाई, यह सी टू से, और C minus A minus C निकालें किससे हम, यह सी थ्री से। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं क्या कि ए माइनस सी यहाँ है, लेकिन सी माइनस ए यहाँ पे है, तो इसको थोड़ा सा और मॉडरेट करके हम लिखते हैं। इसको वन लिखेंगे, जीरो लिखेंगे, जीरो लिखेंगे, फिर ए लिख देते हैं। अगर इसमें हम माइनस कॉमन ले लें तो ए माइनस बी हो जाएगा, माइनस कॉमन ले लें तो ए माइनस बी होगा। अब इस माइनस से मल्टीप्लाई करके आप देखिए यह आपका यही चीज़ आ जाएगा। इसी तरह से इसको भी हम लोग माइनस ए माइनस सी लिख सकते हैं। अब इसका थर्ड रो का element B C, C into A minus B और B into A minus C लिख देते हैं। अब यहाँ पे करना क्या है, किसी एक रो में या किसी एक कॉलम में एक तरह का एलिमेंट अगर है तो उसको हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए यह जो आपका यह जो सेकेंड कॉलम है इसमें हर एक एलिमेंट के साथ ए माइनस बी है, ए माइनस बी है। अगर zero into A minus B रहे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके साथ भी ए माइनस सी है, यहाँ भी ए माइनस सी है। अगर ए माइनस सी इसके साथ यहाँ इंटू भी कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसलिए हम ए माइनस ए माइनस बी है ना, जब कॉमन ले लिए तो इसमें क्या हुआ कि सेकेंड रो जो आप देख रहे हैं, सेकेंड कॉलम माफ करेंगे तो यह जीरो ए माइनस बी बाहर निकल गया, यहाँ पर माइनस वन बच जाता है और यहाँ पर आपका सी बच जाता है। उसके बाद इसी के साथ अगर हम ए माइनस सी कॉमन ले लें, है ना, इसको मल्टीप्लाई किए हुए हैं यहाँ पर, तो ए माइनस सी यहाँ से निकल गया तो यहाँ जीरो मिला, यहाँ पर माइनस वन मिला और यहाँ पे आपको मिल जाता है सिर्फ बी मिल जाता है। और यह जो पहला कॉलम आप देख रहे हैं यह अनचेंज्ड रह जाएगा, वन ए और बी सी रह जाएगा। अब हमको क्या मिल गया, अब हमको मिल गया कि A minus B into A minus C, है ना। अब इसको हम लोग एक्सपेंड करते हैं, तो एक्सपेंड करते हैं तो वन इंटू वन इंटू बड़ी ब्रैकेट में वन इंटू इसका रो और कॉलम को हम डिलीट करते हैं तो इसके साथ minus one minus one C और बी आता है। फिर माइनस जीरो लेते हैं, जीरो के साथ जो कुछ भी आए आपका, हालांकि A B C minus one B आता है, अगेन फिर जीरो के साथ कुछ भी आ जाए तो जीरो ही हो जाएगा आपका। तो इसीलिए इस टर्म को नहीं भी आप लिखते हैं तो चलेगा आपका, है ना, आपको सिर्फ ये लिख देना है। और किसी भी डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है कि उसको झटपट में सॉल्व करने का, है ना। झटपट में सॉल्व करने का तरीका क्या है कि किसी रो या किसी कॉलम के दो एलिमेंट को आप जीरो दिखा दीजिए तो आपका प्रॉब्लम जो है हद तक सॉल्व हो जाता है। अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करते हैं, ए माइनस बी है और यहाँ ए माइनस सी है। अब इसको माइनस वन इंटू बी करते हैं तो माइनस बी होता है अब minus minus one into C करते हैं तो माइनस सी होता है। इस तरह से ए माइनस बी, उसके बाद ए माइनस सी और फिर उसके बाद सी माइनस बी, ये चीज़ हमको प्राप्त हो जाता है। अब यहाँ पर हम देखना है कि ये हमारा रिजल्ट से मैच किया कि नहीं। तो रिजल्ट में हम देख रहे हैं ए माइनस बी है, तो चलिए यहाँ भी हम देख रहे हैं कि ए माइनस बी है। उसके बाद बी माइनस सी है, सी माइनस ए है, तो यहाँ उल्टा है, सी माइनस ए चाहिए, यहाँ बी माइनस सी चाहिए। ऐसा करें अगर दोनों को एक साथ हम है ना लिख दें माइनस साइन लेके, माइनस कॉमन लेके, तो सी माइनस ए हो जाएगा, है ना, ये माइनस कॉमन ले लिए, इसमें भी माइनस कॉमन ले लिए तो बी माइनस सी हो जाएगा। अब ये माइनस और ये माइनस दोनों मिलके प्लस हो जाएगा, जिसके चलते A minus B into C minus A into B minus C, ये चीज़ आपका क्या हो जाता है, प्रूव्ड हो जाता है। यही चीज़ आपका क्या हो जाता है, प्रूव्ड हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि यह आप समझ गए होंगे। यह जो क्वेश्चन है आपका NCERT का क्वेश्चन है, क्लियर है। NCERT में आप देखेंगे है ना, एक्सरसाइज में यह थर्टीन नंबर का प्रॉब्लम आपको दिख जाएगा, इस तरह का प्रॉब्लम, और इसको आप उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। अगर समझने में थोड़ी मोड़ी और भी दिक्कत रही होगी तो हम लोग कुछ आगे और भी प्रॉब्लम बनाएंगे जिसके चलते आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। इसमें आपका ये डिटर्मिनेंट दिया गया है, इसमें हमको जो प्रूफ करना है तो उसके फैक्टर में मौजूद है A minus B, B minus C और सी माइनस ए मौजूद है। तो ए माइनस बी हमको तभी मिलेगा जब row one minus row two कर दें तो ए माइनस बी हमको मिल जाएगा। बी माइनस सी तभी मिलेगा जब रो टू को माइनस कर दें रो थ्री से। तो यहाँ पर हम लोग जो प्रॉपर्टी लगाते हैं, क्या प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, अप्लाइंग यह R one, R one minus R two कर सकते हैं, और फिर इस आर टू को हम लोग R two minus R three कर सकते हैं, इस तरह से। तो बारी बारी से अप्लाई करते हैं भाई। आर वन को पहले चेंज करते हैं तो आर वन को हम लोग क्या लिखेंगे, वन माइनस वन तो जीरो होता है। ए माइनस बी लिख सकते हैं यहाँ पर हम लोग। उसके बाद यहाँ पर लिख सकते हैं A square minus B square लिख सकते हैं, क्लियर है। फिर आर टू के लिए हम लोग देखते हैं तो आर टू को कैसे लिखना है, R two minus R three लिखना है। तो ये आपका रो टू है, वन माइनस वन तो यह जीरो हो जाता है, बी माइनस सी हो जाता है यहाँ पर, और इसके बाद यह आपका B square minus C square हो जाता है, B square minus C square हो जाता है।
अब आर थ्री के लिए तो कोई ऑपरेशन है नहीं, तो आर थ्री का जो भी एलिमेंट है वो जिस तरह से है उसी तरह से आपका रह जाता है। अब यहाँ पर देखिए कि इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान देना है, zero zero one A minus B और इसके बाद बी माइनस सी और उसके बाद यह सी, और यह जो A square minus B square है तो एक बार ए प्लस बी लिख देंगे और एक बार ए माइनस बी लिख दे सकते हैं। B square minus C square है तो एक बार बी प्लस सी लिख सकते हैं और एक बार बी माइनस सी लिख सकते हैं और इसके बाद यह सी स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए कि अगर इस रो को हम देखते हैं तो इस रो में हर एक हर एक एलिमेंट का फैक्टर जो है, फैक्टर ए माइनस बी है। क्या है भाई फैक्टर? हर एक में फैक्टर ए माइनस बी मौजूद है। कैसे? देखिए इस एलिमेंट के साथ ए माइनस बी एक फैक्टर है, यहाँ भी ए माइनस बी एक फैक्टर है, और जीरो के साथ कहेंगे कि ए माइनस बी नहीं है। अगर जीरो को ए माइनस बी से हम मल्टीप्लाई भी कर दें तो ये जीरो ही रह जाता है। तो जीरो के साथ किसी भी फैक्टर को हम यहाँ कंसीडर कर सकते हैं, इसलिए हम क्या करेंगे, ए माइनस बी यहाँ पर पहले रो से कॉमन लेते हैं, दूसरे रो से हम बी माइनस सी कॉमन ले सकते हैं, तो बचता है हमको यहाँ पर जीरो, यहाँ पर वन और यहाँ पर ए प्लस बी बच जाता है। दूसरे रो में जीरो और फिर ये वन और फिर यहाँ पर बी प्लस सी बचता है और यह वन और यह सी और यह सी स्क्वायर बच जाता है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि यह जो आपका कॉलम है फर्स्ट कॉलम, तो इस कॉलम के अलोंग जो है हम इसको एक्सपेंड कर देते हैं। तो एक्सपेंड हम लोग को कैसे करना है देखिए, तो a माइनस बी हमको मिला हुआ है, b माइनस सी हमको मिला हुआ है। इसके बाद अगर जीरो इंटू लेंगे तो जीरो का जो रो कॉलम है इसको डिलीट करेंगे तो ये एलिमेंट लिखेंगे, तो जिसके चलते यह जीरो ही हो जाएगा भाई। जैसे यहाँ one B minus plus C और यह सी और यह सी स्क्वायर आता है तो ये जीरो ही आपका हो जाता है। इसी तरह से दूसरा एलिमेंट के लिए हम माइनस साइन होता है इसका, माइनस लेके जीरो लिखेंगे तो यह जो कुछ भी आता है जीरो ही हो जाता है। इसके बाद जो तीसरा एलिमेंट है आपका, यहाँ पर देख रहे हैं जो कि वन है, तो ये वन का जो साइन होगा प्लस वन होगा और वन के रो और कॉलम को अगर डिलीट करते हैं तो हमको मिलता है one one A plus B और यह बी प्लस सी मिलता है।
तो ये दो टर्म तो आपका जीरो जीरो ही हो जाता है, यहाँ से ये टर्म और ये टर्म जीरो जीरो ही हो जाता है। ये इस टर्म से कुछ वैल्यू हमको मिलता है। तो हालांकि पहले से हमारे पास a माइनस बी है इसमें और b माइनस सी है, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप तो b plus c minus a minus b आपको मिलेगा। यहाँ पर b और b कैंसिल हो गया तो बच गया क्या हमारा a माइनस बी और b माइनस सी और यह c माइनस ए मिल गया। जो चीज़ की हमको प्रूव करना था a minus b, b minus c और c माइनस ए, यही चीज़ हमको यहाँ प्रूव करना था। तो उम्मीद करते हैं कि आप इसे भी समझ गए होंगे। इसके बाद तो इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 15 आप खुद बनाने की कोशिश करेंगे, बहुत आसान प्रॉब्लम है। हालांकि यह 14 नंबर का जो प्रॉब्लम अभी हमने बनाया यहाँ पे, ये आपके NCERT बुक का ही प्रॉब्लम है, जो कि क्वेश्चन नंबर 8 देख सकते हैं। NCERT बुक के एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 8 जो कि आपका डिटर्मिनेंट का ये प्रॉब्लम है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 16 में, तो क्वेश्चन नंबर 16 में हम देख रहे हैं कि ये आपका डिटर्मिनेंट दिया गया है। तो आपके पास ये टारगेट फिक्स है कि फोर एक्स वाई जेड आपको यह पूरा करना है। तो इसको कैसे पूरा करते हैं, ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पर ये जो डिटर्मिनेंट दिया गया है इसको हम लोग सोचते हैं कि अगर हम इस this plus this plus this कर दें तो क्या कुछ कॉमन हमारा मिलता है। तो हम देखते हैं कि कोई चीज़ कॉमन नहीं मिलता है, क्योंकि y plus z plus two x होता है, y two y plus z plus x होता है। अगर इस तीनों को इस तरह से ऐड करते हैं तो तीनों को इस तरह से ऐड करने से हमें कोई खास रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो अब ऐसा करते हैं कि रो को रो वाइज हम ऐड कर देते हैं। तो this plus this plus this करके देखते हैं तो क्या कुछ कॉमन एलिमेंट हमारे पास प्राप्त होता है। तो इसको करके देखते हैं। ये आपका आर वन को हमने क्या किया, R one plus R two plus R three कर दिया। तो क्या होता है कि यहाँ पर जो वैसा एलिमेंट लिखाएगा जो तीनों का सम होगा, तो y प्लस जेड फिर y प्लस जेड यानी कि टू वाई प्लस जेड हो जाएगा आपका। फिर x plus z plus x plus z, तो टू एक्स प्लस जेड आपको मिलता है। फिर x plus y plus x plus y, तो यह टू एक्स प्लस वाई मिलता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू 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 जो है आपका कॉमन में आ जाता है, वाई जेड प्लस एक्स और यह वाई, उसके बाद जेड जेड और यह एक्स प्लस वाई। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, टू कॉमन ले सकते हैं। तो टू को बाहर निकाल लिया हमने, वाई प्लस जेड हो गया, x plus z हो जाता है, ये x प्लस वाई हो गया, यहाँ पर y हो गया, यहाँ पर z हो गया। और फिर उसके बाद z प्लस एक्स हो जाता है, ये आपका z, और फिर y, यह x प्लस वाई हो जाता है। अब यहाँ पर सोचने वाली बात है क्या कि यदि हम इसको और इसको माइनस करें तो ये तो टर्म आपका जीरो हो जाएगा, और इसमें इसको माइनस कर दें तो यहाँ पर भी यह टर्म आपका जीरो हो सकता है। लेकिन अब इसको जीरो पुराने के लिए हम क्या करेंगे, तो इसमें जो प्रॉपर्टी लगाएंगे हम लोग क्या करते हैं कि इस आर वन को हम लोग जो है फिक्स कर देते हैं। अब देखिए कि आप यहाँ सोच रहे होंगे कि फिक्स सर क्यों कर दिए, इसको इसमें किसी तरह का चेंजेसन नहीं करते हैं। अब चेंज हम करते हैं आर टू और आर थ्री में। तो ऐसा करने से हमको क्या मिलता है, क्योंकि हमने एक स्टेप पहले ही सोच के रखा है। जैसे देखिए कि अगर इसमें इसको माइनस करते हैं तो यहाँ हमको जीरो मिल जाता है, और इसमें इसको माइनस करते हैं थर्ड रो के साथ तो यहाँ हमको जीरो मिल जाता है। तो जब जीरो मिल जाए तो प्रॉब्लम का बल्ले बल्ले समझिए, कहने का मतलब कि प्रॉब्लम आपका बड़ी आसानी से सॉल्व होने वाला है। तो क्या अप्लाई करने जा रहे हैं हम लोग, अप्लाइंग, अप्लाइंग यह R two tends to R two minus R one, यह R three tends to R three minus R one करने जा रहे हैं। तो हम क्या देखते हैं भाई, ये तो आपका चेंज नहीं होगा, टू इसके साथ कॉमन है, y plus z x plus z और यह x प्लस वाई आपका हो गया। क्लियर है, है ना, इसको समझिए, ये हो गया। अब इसमें जो है ये माइनस होता है आपका, तो y minus y plus z, तो ये आपको माइनस जेड देगा, और z plus x minus z plus x, तो ये आपको जीरो दे देगा। y minus x minus y करेंगे तो यह माइनस एक्स हो जाएगा, है ना। हमको लगता है कि ये सब चीज़ में आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। y minus x minus y किया तो y y कट गया, तो यहाँ माइनस एक्स मिल गया। अब ये देखिए z minus y minus z करते हैं तो ये आपको देता है माइनस वाई। अब यहाँ से z minus x minus z करते हैं तो यहाँ मिलता है माइनस एक्स। उसके बाद यहाँ पर इसके चलते जो है यह जीरो हो जाता है। अब यहाँ पर क्या करना है कि किसी रो या किसी कॉलम के अलोंग जो है इसको हम लोग एक्सपेंड कर देते हैं। तो ऐसा काम करते हैं कि इसको एक्सपेंड करने के लिए तीसरा कॉलम हम लोग यूज कर लें।
तो इसमें क्या है कि एक जीरो मिल जाता है आपको, और उसके बाद इसको, इसके लिए एक एक जो स्टेप होगा, तीन स्टेप का सॉल्यूशन आता है इसमें, तो एक स्टेप हमको कम मिलेगा। अगर सी थ्री सी टू के अलोंग भी अगर एक्सपेंड करते हैं हमको तो एक स्टेप हमको कम लिखना पड़ेगा। अगर सी वन के अलोंग इस, हम इसको एक्सपेंड करते हैं तो तीनों के लिए हमको स्टेप्स लिखना पड़ेगा। तो चलिए सी थ्री के अलोंग हम एक्सपेंड करते हैं इसको। तो सी थ्री का सबसे पहला एलिमेंट जो है एक्स प्लस वाई है, और जिसका साइन आपका प्लस होता है। अब इसके साथ जो डिटर्मिनेंट टू बाई टू आने वाला है तो इसके रो और इसके कॉलम को डिलीट कर दीजिए, तो minus z zero minus y minus x ये मिल जाता है। अब फिर इसके बाद माइनस लिखेंगे और यहाँ माइनस एक्स है जिसके चलते यह प्लस एक्स हो जाएगा, और इसके रो, करस्पॉन्डिंग रो और कॉलम को डिलीट अगर करते हैं हम तो y plus z, y plus z, x plus z, minus y, minus x हमको मिलता है। ये चीज़ मिल गया। अब इसको हम लोग सॉल्व करें तो x प्लस वाई ये हो गया आपका, इसके बाद माइनस जेड माइनस एक्स तो माइनस प्लस जेड एक्स हो गया। और फिर उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, इसका काम खत्म। फिर प्लस एक्स इंटू, अब देखिए माइनस एक्स इंटू वाई तो माइनस एक्स वाई हो गया, माइनस एक्स इंटू जेड तो यह माइनस एक्स जेड हो गया। अब इसके पहले जो है माइनस साइन तो आता है, इसके अपने बाप का है माइनस साइन, है ना, कहने का मतलब कि यह फॉर्मूला के आधार पर है। अब फिर ये भी माइनस दे रहा है तो माइनस वाई जेड यानी कि प्लस वाई एक्स हो जाएगा, जेड नहीं एक्स है ये, अब तब वाई जेड है तो यह भी प्लस वाई जेड हो जाता है। अब इसमें देखते हैं क्या कुछ कटने वाला है क्या, तो एक्स वाई और ये एक्स वाई ये दोनों आपका कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ पर हमको मिलता क्या क्या है, इसके बाद इसको हम इस जगह लिख रहे हैं, थोड़ा सा साइड में लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, क्लियर है। तो ये देखिए x plus y plus z x है, तो x into z into x, तो ये एक्स स्क्वायर जेड हो गया, y into z into x, तो ये आपका हो गया एक्स वाई जेड हो गया। और एक चीज़ ध्यान देना है, इसके पहले जो है आपका टू है, टू से मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो सभी एलिमेंट के साथ जो है यहाँ टू से मल्टीप्लाई है, इसके पहले जो है टू से आपका मल्टीप्लाई किया गया है, तो इसीलिए टू यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं, x into माइनस एक्स जेड, तो एक्स स्क्वायर जेड हो जाता है, माइनस एक्स स्क्वायर जेड हो जाता है। अब फिर ये x into y into z, तो प्लस एक्स वाई जेड आपको मिलता है। यहाँ x square z x square z cancel हो गया फिर से, तो two into two x y z आपको मिला, जो कि हो जाएगा फोर एक्स वाई जेड हो जाएगा। तो यही आपका क्या हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा। यहाँ आंसर नहीं लिख के क्या लिख देना है हमको, प्रूव्ड लिख देना है। तो उम्मीद करते हैं कि स्टेप वाइज इस जो बताया गया है आपको यह समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। तो यह क्वेश्चन नंबर 18 जो है आपके NCERT बुक का दसवां नंबर क्वेश्चन है, आप एक्सरसाइज में जाके देख सकते हैं। तो इस डिटर्मिनेंट को हमको प्रूव करना है ये। तो कोई भी प्रॉब्लम जब दिया रहे तो हमें टारगेट देखना है, इसको इसको हमको ले जाना है, यह चीज़ जो है इतना पूरा हमको करना है। तो इसमें देखिए सबसे पहला फैक्टर जो है आपका क्या है, फाइव एक्स प्लस फोर है, है ना। तो अब हम देखते हैं कि इस इस तरह से कॉलम को ऐड करके कि क्या फाइव एक्स प्लस फोर आता है, या इस तरह से रो को हम लोग ऐड करके देखते हैं क्या कि यह फाइव एक्स प्लस फोर आता है कि नहीं। तो यहाँ तो हम देख रहे हैं कि अगर हम इस रो को, इस रो को, इस रो को, तीनों रो को ऐड कर दें तो यह फाइव एक्स प्लस फोर मिल जाता है। यहाँ भी फाइव एक्स प्लस फोर, यहाँ भी फाइव एक्स प्लस फोर मिल जाता है। तो वही करेंगे हम लोग, क्या करना है यहाँ पर हमको कि अप्लाई कर देना है कि R one tends to R one plus R two plus R three. Okay, अब इसके लिए आप देख भी सकते हैं, जैसे x प्लस फोर करेंगे, प्लस टू एक्स करेंगे, प्लस टू एक्स करेंगे, तो ये आपको क्या मिल जाएगा, फाइव एक्स प्लस फोर मिल जाएगा। तो पहला रो का पहला जो एलिमेंट हो जाएगा फाइव एक्स प्लस फोर हो जाएगा। इससे भी आपको वही चीज़ मिलने वाला है फाइव एक्स प्लस फोर, इससे भी आपको फाइव एक्स प्लस फोर ही मिलता है। अब जो चीज़ है भाई सबको लिख देना है उसी तरह से, है ना, उसमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है, लिख दिए। अब यहाँ पर फाइव एक्स प्लस फोर अगर हम कॉमन ले लिए, तो चूँकि कॉमन जो है किसी एक रो से हम ले सकते हैं या किसी एक कॉलम से ले सकते हैं, है ना। अगर दो दो कॉलम में सेम सेम तरह का फैक्टर हो तो उसको भी हम लोग बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ को समझें, है ना, क्योंकि एक ही रो में सारा एक ही तरह का एलिमेंट था, उसको हम बाहर निकाल सकते हैं। तो ये हमरे हमरे पास बच जाता है फर्स्ट रो में वन, यहाँ भी वन बच जाता है और यहाँ भी हमको वन ही मिलता है।
अब देखिए इसको टू एक्स लिखिए, इसको भी टू एक्स लिखिए, यहाँ पर x प्लस फोर लिख दीजिए, यहाँ पर टू एक्स लिख दीजिए, यहाँ पर टू एक्स लिखिए, यहाँ पर आप x प्लस फोर लिखिए। अब हम कोशिश करेंगे कि भाई इसमें से किसी दो को जो है फिर से हम लोग जीरो कर दें। तो जीरो जब इसको करना है तो वन में वन को माइनस कर दें, यानी कि ये आपका कॉलम है, कॉलम टू में कॉलम वन को माइनस कर दें, कॉलम थ्री में कॉलम वन को माइनस कर दें, तो हमको वन माइनस वन जीरो मिल जाता है। तो किसी एक एलिमेंट को देखकर हम जो इसमें प्रॉपर्टी लगाते हैं तो उस रो के या कॉलम के सारे एलिमेंट के साथ उसका प्रयोग करते हैं। जैसे यहाँ पर हम क्या अप्लाई कर सकते हैं कि आपका अप्लाइंग, अप्लाइंग यह आपका सी थ्री है ना, C three minus C one और यह C two, C two minus C one. तो देखिए यह क्या हो जाता है कि one two x two x तो यह रह ही जाएगा, वन टू एक्स और यह टू एक्स तो आपका रह ही जाएगा। इसके बाद क्या हो जाता है इसको देखिए, वन माइनस वन करेंगे तो जीरो होगा, x plus four minus two x करेंगे तो फोर माइनस एक्स मिलेगा हमको। अब फिर two x minus two x करेंगे तो जीरो हो जाएगा, वन माइनस वन करेंगे यानी कि इसका पहला एलिमेंट में इसके पहले एलिमेंट को माइनस करेंगे तो जीरो मिलता है, और टू एक्स में टू एक्स को माइनस किए तो यह आपका जीरो हो गया। X plus four minus two x करते हैं तो ये आपको मिल जाता है फोर माइनस एक्स मिल जाता है। अब देखिए इस रो में दो एलिमेंट जो है हमारा जीरो आ गया और इसके साथ five x plus four common है, तो फाइव एक्स प्लस फोर लिखना हम लोग नहीं छोड़ेंगे, इसको भी लिखते रहेंगे। अब हमने क्या किया कि एक्सपेंडिंग कर रहे हैं, एक्सपेंडिंग है ना एलोंग फर्स्ट रो, पहले रो के एलोंग जो है इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, तो ये टू एक्स हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसका फैक्टर, ये हमारा क्या कहते हैं डिटर्मिनेंट टू बाई टू का आता है, और उसको लिखना कैसे है, क्रॉस डायगोनली मल्टीप्लाई करके, तो four minus x into four minus x तो इसका स्क्वायर हो जाएगा और माइनस जीरो हो जाएगा। बाद बाकी जो है टर्म आपका जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा, जीरो के साथ ही मल्टीप्लाई होगा, कोई ना कोई आ, आपका यह डिटर्मिनेंट, और फाइनली जो है इसको मल्टीप्लाई हो जाएगा, किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव एक्स प्लस फोर से। अब देखिए जैसे इसको सॉल्व करते हैं तो आपका यह मिल जाता है टू एक्स इंटू, माफ़ करेंगे यहाँ वन है, है ना, यहाँ पे वन है आपका, क्योंकि पहले रो का पहला एलिमेंट आपका वन है यहाँ पर, तो फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर ही बचता है और ये आपका फाइव एक्स प्लस फोर ही बचता है। और इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं five x plus four into x minus four का होल स्क्वायर लिख सकते हैं या फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो दोनों चीज़ लिख सकते हैं आप, चूँकि अगर स्क्वायर के अंदर में है आपका कोई भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन तो उसको इस तरह से लिखिए या इस तरह से लिखिए, उसका जो वैल्यू आता है सेम आता है। क्योंकि देखिए अगर यहाँ पर माइनस आ गया, यहाँ पर चूँकि हम जान रहे हैं कि अगर x माइनस फोर है तो माइनस फोर माइनस एक्स लिख सकते हैं, क्लियर है। अगर x माइनस फोर है तो माइनस फोर माइनस एक्स लिख सकते हैं। अगर इस पर भी स्क्वायर डाल दें और इस पर भी हम स्क्वायर डाल दें तो स्क्वायर के चलते तो ये प्लस हो जाएगा ना, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो प्लस फोर माइनस एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं इसको, इसे x माइनस फोर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। इसीलिए इस दोनों में कोई फर्क नहीं होता है। उम्मीद करते हैं कि आप इसे समझ गए होंगे। तो इसके बाद हम लोग एक प्रॉब्लम और देखते हैं, है ना। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 22, देखिए 22 को आप देख रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को देखकर आप यह कोशिश कीजिए कि क्या हम किसी भी रो या किसी भी कॉलम के लगातार दो एलिमेंट को जीरो बना सकते हैं। जैसे मान लिया जाए कि यह कॉलम थ्री है, अगर कॉलम थ्री में कोई दो एलिमेंट जीरो हो जाता तो हमारा प्रॉब्लम बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाता। या यह जो रो आप देख रहे हैं थर्ड रो, इसमें एक ही जीरो है, क्या एक जीरो और बना सकते हैं? तो अगर बना लेते हैं एक जीरो तो यह हमारा प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाता। लेकिन यहाँ समस्या है कि अगर आप इसको जीरो बनाने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है कि यह जीरो जो है इस, इसका वैल्यू चेंज हो जाता है। तो कैसे चेंज हो जाता है, यहाँ पर हम देखें कि इसको जीरो बनाने के लिए c को, यहाँ c को मल्टीप्लाई करना होगा y से, है ना। तो चूंकि हम जान रहे हैं कि किसी भी रो को हम किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और ये जो आपका रो वन है, पहला रो है, तो पहला रो को में b को मल्टीप्लाई करना होगा x से, तभी bx होगा, तभी यह cy होगा। अगर इस दोनों को हम माइनस कर देंगे तो यहाँ हमारा जीरो आ जाएगा।
तो इसको जीरो बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि आर थ्री के लिए आर थ्री माइनस है ना बी इंटू एक्स, तो यह आर वन इंटू एक्स करते हैं और यह आर टू इंटू वाई कर देते हैं। अब जैसे देखिए कुछ हम इसमें लेते हैं, सॉल्व कर, करते हैं एक, एक एग्जाम्पल। जैसे आर थ्री का element A X plus B Y है, A X plus B Y है आपका, तो माइनस आर वन एक्स करना है, आर वन का एलिमेंट ए है इंटू एक्स, तो ए एक्स हो गया। फिर आर टू इंटू वाई करना है, आर टू का एलिमेंट बी है तो बी इंटू वाई हो गया। अब देखिए ए एक्स ए एक्स कट गया, बी वाई बी वाई कट गया, तो इसके चलते यह जीरो हो जाता है। तो इसलिए हम जो है, हालांकि यह पहला रो दूसरा रो तो अनचेंज रहेगा, यह आपका ए रहेगा, यह बी रहेगा, यह A X plus B Y ही रह जाएगा, और यह जो है बी रह जाएगा, यह सी रह जाएगा, यह B X plus C Y हो जाएगा। लेकिन इसमें यहाँ जीरो आ जाता है, यहाँ भी देखिएगा तो जीरो आ जाएगा, लेकिन यहाँ क्या आता है अब इसके बारे में सोचिए। तो इसके बारे में हम यहाँ लिखते हैं कि zero minus R one X, तो आर वन जो है आपका A X plus B Y into X हो जाता है, और फिर माइनस आर टू, ये आर टू का एलिमेंट आप देखिए क्या है भाई, B X plus C Y है, B X plus C Y है, इसको मल्टीप्लाई हो जाता है यह वाई से, तो इस तरह से minus A X square minus B X Y, अब फिर यहाँ माइनस बी एक्स वाई, अब फिर यहाँ पर माइनस सी वाई का स्क्वायर मिल जाता है। इसको और ज़रा सा सॉल्व करते हैं, अगर माइनस कॉमन ले ले तो ए एक्स स्क्वायर है ना, अब फिर यह plus two B X Y अब प्लस सी वाई का स्क्वायर आपको ये मिल जाता है। कहाँ पे, इस पोजीशन के लिए। तो इस पोजीशन पे हम रख देते हैं माइनस ए एक्स स्क्वायर अब plus two B X Y अब प्लस सी वाई का स्क्वायर, ये हमको मिल जाता है। इस तरह से डिटर्मिनेंट को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। अब यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि ये जो टोटल एलिमेंट है इस आर एच एस का एक फैक्टर है, क्या है भाई, फैक्टर है, और ये चीज़ हमको कॉमन चाहिए, बाहर चाहिए। तो इस पूरे एक्सप्रेशन को हम जीरो के साथ भी समझ सकते हैं, यहाँ भी जीरो के साथ समझ सकते हैं, क्योंकि जीरो को इतना से मल्टीप्लाई हो गया तो समझिए ये जीरो ही हो गया।
जीरो के साथ इतना है, ये सारा टर्म है, तो इस दोनों को मल्टीप्लाई हुआ तो फाइनली ये जीरो हो गया। तो इसलिए यहाँ पर हम जो है A x square plus two b x y plus c y का स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं और बचने वाले एलिमेंट क्या क्या हो जाएंगे, a b a x plus b y यहाँ पे बच गया, यहाँ पर बी बचा, यहाँ पर सी बचा और यह b x plus c y हो गया। ये आपका जीरो ही रहा, ये जीरो ही रहा, लेकिन यहाँ पर आपको मिल जाता है माइनस वन। अब हम क्या करते हैं कि तीसरे रो के अलोंग जो है इसको हम लोग एक्सपेंड कर देते हैं। किस रो के अलोंग? तीसरे रो के अलोंग हम इसको एक्सपेंड कर देते हैं। तो जब इसको एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि a x square plus two b x y plus c y square तो रहेगा ही। अब डायरेक्ट माइनस वन है ना, इसका साइन क्या हो जाएगा, जैसे plus minus plus minus plus, इसका साइन जो है प्लस में हो जाएगा, तो माइनस वन रखिए और इसके साथ आने वाला डिटर्मिनेंट, तो इसके कॉलम को और इसके रो को हम डिलीट कर दिए, तो क्या क्या बच गया हमारा, यही सब बच गया है, a into c, a into c minus b square, minus b square, यही बच जाता है। क्लियर है? अब इसी को आप लिखिए, क्या लिख सकते हैं भाई, माइनस वन से इसको मल्टीप्लाई है तो यहाँ पर हम लिखेंगे a x square plus two b x y plus c y का square minus one into minus b का स्क्वायर, तो यह आपका हो जाएगा बी का स्क्वायर प्लस में, और ए सी प्लस में है, यहाँ ये माइनस में है तो माइनस ए सी हो जाएगा। यही चीज़ हमको यहाँ पे प्रूव्ड करना था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह भी समझ में आ गया होगा। इसके बाद तो इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन है 23 नंबर का है ना, आर एस अग्रवाल बुक से 23 नंबर देखिए। तो ये जो डिटर्मिनेंट है इसको इतना प्रूव करके आपको दिखाना है। तो इतना प्रूव करने से पहले हम लोग जो है एक फॉर्मूला याद करेंगे जो कि class 9 में हम लोग पढ़े थे। 9 में हम लोग पढ़े थे क्या कि अगर a cube plus b cube plus c cube minus three a b c हो तो इसको हम लोग a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a इस तरह से लिख सकते हैं।
हमको लगता है कि आपको याद होगा निश्चित रूप से, है ना, ये आपके class 9 का फॉर्मूला है। तो ये चीज़ और ये चीज़ लगभग दोनों सेम ही है, तो इसमें और इसमें अंतर सिर्फ इतना है कि माइनस एक कॉमन ले लिया इसमें तो यह जो है आपका इतना बन जाएगा, या माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको तो यह आपका इतना बन जाएगा। यानी कि अगर हम इतना प्रूफ कर दें तो इसको हम इतने के बराबर लिख सकते हैं और इसके पहले एक माइनस का चिन्ह लेना है। तो अब हमारा टारगेट होना चाहिए क्या कि हमको a plus B plus C चाहिए, किसमें, इसमें। तो निश्चित रूप से मिल रहा है b plus C plus A, C plus A plus B, तो a plus B plus C हो गया। यहाँ पर इस सी वन को क्या कीजिए, C one plus C three कर दीजिए, है ना। क्या अप्लाई कर देना है हमको, C one plus C three को अप्लाई कर देना है। तो क्या देखते हैं हम लोग कि ये आपका हो जाता है a plus B plus C हो जाता है, यह भी a plus B plus C हो जाता है और यह भी a plus B plus C हो जाता है। उसके बाद तो किसी में कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया है तो a माइनस बी रह जाएगा, b माइनस सी रह जाएगा, c माइनस ए रह जाएगा, ये आपका a b और c रह जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि a plus B plus C हम कॉमन यहाँ ले सकते हैं। जब a plus B plus C हमारा कॉमन आ गया तो बचता है यहाँ पर वन, यहाँ पर भी वन, यहाँ पर भी वन, ये a माइनस बी और b माइनस सी और यह c माइनस ए, यह आपका a b और यह आपका c। अब हम चाह रहे हैं क्या कि यह जो आपका कॉलम वन का एलिमेंट है इसमें कोई दो जीरो हो जाए, तो दो जीरो यहाँ होना आसान है क्योंकि इस कॉलम में क्या हम लोग ऑपरेशन लगाएं कि यह are to को माइनस आर वन से कर दीजिए तो वन माइनस वन होगा तो जीरो हो जाएगा। क्या हम ऑपरेशन लगाते हैं are to को, है ना, माइनस कर दें आर वन और यहाँ आर थ्री में क्या करें, R three minus R one कर दें। तो इससे हमको क्या मिलता है, देखिए यह a plus B plus C तो इसका एक फैक्टर रहा ही, वन माइनस वन होने से जैसे वन ए माइनस बी और यह आपका a, चूँकि आर वन में किसी तरह का परिवर्तन नहीं हो रहा है, are to में परिवर्तन हो रहा है और यहाँ आर थ्री में परिवर्तन हो रहा है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो इसको हम लोग लिखेंगे वन माइनस वन जीरो लिखेंगे, b plus C minus A minus B, तो b माइनस सी, माफ करेंगे, b minus C minus A plus B होता है, तो यहाँ पर आपका कुछ नहीं कटता है, है कि नहीं। ये हो जाता है two B minus C minus A हो जाता है। अब b माइनस ए यहाँ पर मिलता है हमको, उसके बाद वन माइनस वन करेंगे तो जीरो हो जाएगा, c minus A minus ए प्लस बी, तो इससे क्या मिल जाता है कि c plus b minus two a, c plus b minus two a और c माइनस ए, तो c माइनस ए। क्लियर है। अब यहाँ पर तो हमको बड़ी आसान हो गया कि इस कॉलम का दो एलिमेंट जो है आपका जीरो मिल गया। तो पहले ही कॉलम के अलोंग इसको हम लोग एक्सपेंड कर देते हैं। तो इसमें a plus b plus c पहले से मौजूद है, इसके साथ वन इंटू इसका कोफैक्टर, तो इसका कोफैक्टर ये हो गया, तो इसका cofactor two b minus c minus a, b minus a और c plus b minus two a और यह c माइनस ए आपको मिलता है। अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है भाई, इसको a plus b plus c तो लिखिए ही, इसके बाद इसको इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो two b minus c minus a into हो गया आपका c माइनस ए हो गया। उसके बाद यहाँ पर यहाँ माइनस लिखेंगे, अब b minus a into c plus b minus two a, इस तरह से आपको मिल जाता है। अब इसको जब सॉल्व करेंगे ना आप, तो यही चीज़ आपको प्राप्त होगा। क्या होगा, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देख लीजिए, मिला लीजिए, ये सारे टर्म आपका इसमें मिलते हैं। इसमें क्या हम देख रहे हैं कि यह जो आपका है ना ए सी एक माइनस में है एक प्लस में है, कट जाता है, और यह आपका टू ए बी एक माइनस में है और टू ए बी एक प्लस में है, यह भी कट जाता है। उसके बाद जो कुछ भी बचता है उसको सावधानी से हम लोग को लिखना है। तो यह a plus b plus c बचा हमारा। उसके बाद इसमें देखिए a square minus two a square, तो माइनस ए का स्क्वायर हुआ, चलिए इसका काम हो गया। फिर उसके बाद बी स्क्वायर एक बच रहा है तो माइनस बी का स्क्वायर, फिर देखिए सी स्क्वायर तो माइनस सी का स्क्वायर। फिर हम देखते हैं ए बी को देखते हैं कहीं है क्या, ये ए बी देखिए है तो यहाँ प्लस ए बी है। अब फिर उसके बाद ए सी को देखते हैं, एक ए सी में है, सिर्फ एक ए सी है तो यहाँ प्लस ए सी है आपका। अब फिर ये देखिए बी सी माइनस में है तो यहाँ पर बी सी को भी हम लोग लिख लेते हैं, और यहाँ टू बी सी प्लस में है तो ये दोनों मिल के जो है प्लस बी सी हो जाएगा।
इसमें क्या करते हैं हम लोग, माइनस कॉमन ले लेते हैं। अब माइनस जब कॉमन लेंगे ना तो minus A plus B plus C, अब माइनस कॉमन लिए तो A square plus B square plus C square minus A B minus A C minus B C. तो यह जो आपका फॉर्मूला हो गया किसके लिए हो गया, यह हो गया आपका minus A cube plus B cube plus C cube minus three A B C के लिए हो गया। अब माइनस से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह आपका हो जाएगा three A B C minus A का क्यूब माइनस बी का क्यूब माइनस सी का क्यूब। क्लियर है? और यही चीज़ हमको यहाँ पर प्रूव करना था कि three A B C minus A का क्यूब माइनस बी का क्यूब माइनस सी का क्यूब। तो उम्मीद करते हैं कि इसके आधार पर आप लोग और भी बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। इसी के साथ इस वीडियो को हम विराम देते हैं। मिलते हैं कुछ और भी क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, है ना, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।